नमस्कार, आज एक नया टॉपिक लेकर आए हैं, adaptation in cold regions. Cold region में रहने वाले जीव अपने आप को वहाँ कैसे वातावरण के अनुसार ढालते हैं, इस पर हम लोग चर्चा करने के लिए यहाँ आए हैं। अब हम लोग देखें, यहाँ सबसे पहली बात है कि जब कोल्ड रीजन है तो वहाँ का क्लाइमेट कैसा होगा, कोल्ड क्लाइमेट है। और वहाँ पर क्या-क्या मिलेगा, मतलब कि लो टेम्परेचर, यहाँ जो है वो लगभग ये कोल्ड रीजन की बात कर रहे हैं तो हम लोग पोलर रीजन की बात कर रहे हैं, मतलब कि आर्कटिक रीजन की बात कर रहे हैं। तो आर्कटिक और अंटार्कटिक, मतलब कि नॉर्थ पोल को आर्कटिक कहते हैं और इधर जो है अंटार्कटिक साउथ पोल को कहा जाता है। तो यहाँ पर हम लोग बात करेंगे जनरली अभी नॉर्थ पोल की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर रहने वाले जीव जो हैं वो होगा polar bear, इसके अलावा पेंगुइन्स, सील, वालरस, ये सब जो हैं बड़े-बड़े जीव होंगे और कुछ वेल भी जो है वो कभी-कभी वहां पर आते हैं। यहाँ पर जो है सालों भर बर्फ से ढका हुआ रहेगा, मतलब पोलर आइस कैप जिसे कहते हैं। तो वहां पर रहना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा क्योंकि वहां बहुत ही लो टेम्परेचर है, मतलब एवरेज टेम्परेचर जो है वहां का माइनस ट्वेंटी डिग्री के आसपास होगा। तो ये समस्या यहाँ पर हो जाएगी कि वो कैसे जीव अपने आप को सरवाइव कर पाएंगे। तो इसमें जो है वो छोटे-छोटे जीव का मिलना वहां मुश्किल होगा और रहना भी उन्हें जो है वो मुश्किल होगा, क्योंकि उसका जो है सरफेस एरिया, जो बॉडी का सरफेस एरिया है, हीट को लॉस करने वाला होता है। तो वो सरफेस एरिया यदि ज़्यादा रहेगा उसके वॉल्यूम की अपेक्षा, तो वो जीव वहां नहीं रह पाएंगे, मतलब छोटे-छोटे पक्षी ये सब वहां ठीक ढंग से नहीं रह पाएंगे। वहां पर रहने के लिए उन्हें मोटा, मतलब मोटे-मोटे जीव, बड़े-बड़े जीव जो है वो फैटी स्किन वाला, लेयर वाला होगा और वहां पर जो है उसका बॉडी सरफेस एरिया से उसका वॉल्यूम थोड़ा बड़ा होना चाहिए ताकि वो जो है हीट का लॉस उसमें कम हो पाता है। और यहाँ पर जो वार्म ब्लडेड एनिमल्स रहेंगे, जैसे कुछ बर्ड्स है, एनिमल्स में polar bear हैं, तो ये सबको रहने के लिए ये जो है यहाँ जैसे पेंगुइन है तो उसमें भी देखेंगे हम लोग एडेप्टेशन। तो आज हम लोग देखते हैं polar bear का एडेप्टेशन, कैसे वहां पर ठीक ढंग से ये रह लेता है। सबसे पहली बात आती है कि वहां का बैकग्राउंड कैसा है। वहां स्नोई बैकग्राउंड होगा, मतलब कि वहां पर चारों तरफ बर्फ ही बर्फ होगा, जिधर नजर दौड़ाएं वहां पर बर्फ होगा। और ये जो है बर्फ रहने के कारण वहां पर वो हर तरफ वाइट वाइट दिखेगा। तो वहां कुछ ऐसे जीव जिनका कलर यदि चेंज हो जाएगा, मतलब कि वहाँ पर वो ठीक ढंग से अपने आप को मर्ज नहीं कर पाएँगे, मतलब वाइट होना जरूरी है। और नहीं तो फिर उनमें क्या होगा कि वो प्रेडेटर्स, मतलब उसके जो शिकारी हैं वो आसानी से उसे देख लेंगे, या वो प्रे को पकड़ नहीं पाएगा, उसका जो शिकार है वो भी भाग जाएगा, समझ जाएगा कि वो वहाँ पर मौजूद है। इस तरह से सबसे पहला इसमें जो है यहाँ पर रहने वाले जीवों में ये होगा कि वो आसानी से मर्ज कर जाए, वहाँ पर रहने वाले जीव जो हैं वो सुनोई बैकग्राउंड में आसानी से मर्ज हो जाएँगे। तो इसमें क्या है, सबसे पहला इसका होगा कि ये वाइट फर होगा, इसका जो स्किन के ऊपर जो बाल होगा वो दो लेयर वाला होता है, और ये जो है बाल इसमें जो बड़ा वाला बाल होगा वो इसमें कलरलेस होता है और होलो होता है, मतलब कि ये ट्रांसलूसेंट या ट्रांसपेरेंट टाइप का होगा और अंदर होलो होगा, खाली होगा, खोखला होगा, और लेकिन इसको दूर से देखने पर वाइट लगता है। जैसे बर्फ में भी वैसा ही होता है कि जैसे ये इसमें polar bear का जो है वो देखने में फर वाइट लगेगा, और ये जो है वाइट फर होने का मेन कारण है कि उसमें बीच में जो हवा फंसी हुई है वो लाइट को जो है स्कैटर कर देता है, मतलब लाइट जो है उसका सभी जो कंपोनेंट्स कलर हैं उन सबों को ये रिफ्लेक्ट करने का काम करेगा, और स्कैटरिंग ऑफ लाइट के कारण ही इसमें जो है वो हमें वाइट दिखता है, मतलब कि सभी कलर को जो है कुछ वेवलेंथ को एब्जॉर्ब करके बाकी सबको ये जो है रिफ्लेक्ट कर देता है, तो जिसके कारण ये जो है वो वहाँ वाइट दिखेगा। तो वाइट रहने के कारण ये क्या होगा, ये आसानी से वहाँ पर कैमोफ्लेज, मतलब ये जो है अपने आप को वहाँ के सराउंडिंग रीजन का जो ऐसा कलर है वैसा ही अपने आप का बॉडी कलर वो जो है वो उसका है, तो वो आसानी से घुल मिल जाएगा, मर्ज हो जाएगा। तो ये इसे दोनों से सुरक्षा देने का काम करता है, मतलब कि वो प्रे से भी प्रे को पकड़ने में आसानी होगी और प्रेडेटर्स से ये बच जाएगा। अब चलिए दूसरा देखते हैं, two thick layer of fur होगा, prevent loss of body heat. और ये क्या करने का काम करेगा, ये दो थीक लेयर होगा, एक बड़ा वाला जो है कोर्स हेयर और उसके बॉडी के साथ साथ जो छोटा छोटा बाल होगा, मतलब उसके स्किन के जस्ट बगल में वहाँ छोटा छोटा बाल और बड़ा बड़ा बाल वाला, तो दो लेयर हो गया इसमें, वो जो है कंबल जैसा इसको जो है वो इंसुलेशन देने का काम करेगा। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि हेयर जो है वो उसमें हवा फंसी हुई रहती है बीच में, और खुद वो जो है हेयर भी इंसुलेटर है, मतलब हीट को ट्रांसफर नहीं करने देता है, साथ साथ बीच में हवा जो फंसी हुई है जिसके कारण वो इंसुलेशन देता है, बॉडी हीट को ये बाहर जाने नहीं देता है, क्योंकि ठंड में क्या होता है कि हमारे शरीर का जो टेम्परेचर है वो बाहर के टेम्परेचर की अपेक्षा ज़्यादा है, तो यहाँ पर हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की ओर बॉडी हीट जो है वो जाना शुरू हो जाता है। तो उसको बीच में कवर कर, जैसे हम लोग करते हैं कंबल ओढ़कर, वैसे ही ये जो है अपना बॉडी का टेम्परेचर को बाहर नहीं जाने देता है, लॉस होने नहीं देता है। तो ये जो है डबल लेयर इसका हो गया फर, वो इसे प्रिवेंट करेगा बॉडी हीट को लॉस होने से। तीसरा इसमें है ये layer of fat under the skin. इसके स्किन के नीचे, जस्ट नीचे जो है वो फैट का लेयर होता है, उसे कहा जाता है ब्लबर। ये यहाँ पर रहने वाले अधिकांश जीवों में पाया जाता है। वेल में भी ब्लबर मिलेगा, फिर पेंगुइन में मिलेगा, सील, वालरस, ये सब में जो है वो फैट का एक्स्ट्रा लेयर होता है, जो यहाँ एक्स्ट्रा इंसुलेशन देने का काम ये करेगा। ज्यादा से ज्यादा फैट होगा तो वो जो है बॉडी हीट को बाहर आने नहीं देगा। तो यहाँ पर देखिए ये स्किन है, स्किन पर दो तरह का बाल, ये एक छोटा-छोटा बाल जो है बॉडी से सटा हुआ रहेगा और फिर बड़ा-बड़ा बाल भी होगा। तो अब यहाँ पर डबल लेयर हो गया, फिर ये स्किन के जस्ट नीचे फैट का एक लेयर होगा, तो जो इसको एक्स्ट्रा इंसुलेशन देने का काम ये जो है करेगा। तो इस तरह से ये फैट का लेयर, डबल लेयर यहाँ पर हो गया फर। और स्किन की बात करें तो इसका जो स्किन है वो ब्लैक होता है, और ये जो है यहाँ पर ब्लैक स्किन, हम लोग ये देखें यहाँ पर ब्लैक स्किन होने से फायदा क्या है कि यहाँ हल्की सी भी धूप या मतलब कि सनलाइट इसे मिलेगा तो ये जो है एब्जॉर्ब करता है। क्योंकि ब्लैक बॉडी हम लोग जानते हैं कि गुड एब्जॉर्बर होता है ऑफ, अ, हीट का, तो ये जो है हीट को एब्जॉर्ब करके इसका बॉडी टेम्परेचर को वो जो गेन करने में मदद करेगा। और साथ ही साथ यहाँ पर जो है इसका जो फर है वो ट्रांसपेरेंट होगा या ट्रांसलूसेंट होगा, तो ये आसानी से यहाँ तक सनलाइट को आने भी देगा। ये इसका एक फायदा ये भी हो गया। Black skin readily absorb sunlight to keep the body warm, और इसके बॉडी को वार्म करने में ये मदद करेगा। अब हम लोग देखें इसके जो है वो क्लाज, इसका जो बड़ा-बड़ा नाखून होता है वो कर्व्ड होता है, और ये जो है long curved and sharp claws help to walk in on ice. Ice पर जो है वो आसानी से इसे चलने में मदद करेगा और साथ-साथ इसके प्रे को भी पकड़ने में मदद करेगा। मतलब ये जो है अपना शिकार को आसानी से पकड़ सकता है, अपने नाखूनों से, अपने पंजों से उसे दबा सकता है, ठीक ढंग से दबोच सकता है और वो चीर फाड़ कर उसका काम तमाम कर देता है आसानी से। और ये जो है polar bear का ये हम लोग देखें लॉन्ग कर्व्ड और शार्प क्लाज। अब उसके बाद हम लोग देखेंगे फ्लैट एंड ब्रॉड पाज। इसका जो तलवा होता है, मतलब चलने वाला जो होता है वो चौड़ा होगा, चपटा होगा, और उसमें जो है ब्रॉड और साथ साथ इसका जो है एकदम फ्लैट होगा, चलने में आसानी होगी। जैसा कि हम लोग जानते हैं स्नो पर चलने के लिए ज़्यादा सरफेस एरिया चाहिए जिससे फ्रिक्शन जो है वो ज़्यादा रहेगा और साथ साथ जो है यहाँ पर ये सर्फ इसमें जो है बाल भी होगा। इसका जो है तल, इसका जो तलवा है उसमें बाल भी होगा, वो फ्रिक्शन बढ़ाने का काम करेगा, ये जो है चलने में स्लीप नहीं होने देगा। और साथ साथ ये बड़ा होगा तो ये स्विमिंग में भी जो है वो काम करेगा, फ्लिपर जैसा ये भी काम करेगा। इसको जो है नाव का जो चप्पू जैसे रहता है वैसे ही इसको भी तैरने में आसानी होगी। आप देखे होंगे, लगेगा भालू, अगर वीडियो देखें तो आपको लगेगा कि वो साइकिल चला रहा है, पानी में जो है वो तैरता है तो आपको लगेगा देखने में कि ये साइकिलिंग कर रहा है और बहुत ही आसानी से वो तैर लेता है। साथ साथ इसमें जो है मतलब ये polar bear जो है वो गुड स्विमर होता है, मतलब कि ये पानी में अच्छे ढंग से तैर सकता है और ये डाइवर भी अच्छा है, मतलब वो पानी में अंदर अंडर वाटर भी ये बहुत देर तक रह सकता है, क्योंकि ये अपने नाकों का जो आगे वाला भाग है, नॉस्ट्रिल जिसे कहते हैं, उसको ये क्लोज कर लेता है। हम लोग को पानी में डुबकी लगाने के लिए नाक बंद करके अब ऐसे करना पड़ता है, लेकिन भालू को ऐसा नहीं करना पड़ेगा। वो क्या करेगा, अपने नाकों को आगे वाला जो पोर्शन है उसमें मसल्स ऐसे होते हैं जो आसानी से बंद कर लेगा, नॉस्ट्रिल को बंद करके और आसानी से पानी में जो है वो अंडर वाटर में वो मछलियों को खोज ले सकता है। और एक बात और है कि उसकी जो है वो आंखें पानी में खुली रह सकती हैं, वो पानी में आंखें खोलकर और वो देख सकता है, क्योंकि एक खास तरह का ऊपर से लेयर, मतलब कि जैसे मछलियों में होता है और भी रेप्टाइल्स में होते हैं कि वो एक और एक्स्ट्रा लेयर जो रहता है वो आंखों को प्रोटेक्ट करता है बाहर से, जो है वो पानी में भी वो आंख खोल सकता है, नेक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन कहते हैं उसे। और भालू में भी ये नेक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन होता है जिसके कारण वो अपनी आंखों को खोल सकता है, मतलब एक और आईलिड जो है हम लोग का आंख का जो ऊपरी जो है पलक, उसके अलावा एक और होता है उसमें एक्स्ट्रा, मतलब वो जो है उसको भगवान खुद बना के दे दिए हैं एक चश्मा जो वाटर में पहनना जाता है, अंडर वाटर में पहनने वाला आप देखे होंगे, वो वैसा ही इसे जो है वो मिला हुआ है प्रकृति द्वारा, वो अपनी आंखों को खोल सकता है। अगर हम लोग ऐसा करें तो आंख जो है वो तुरंत खराब हो जाएगा, कुछ ही समय में आंख जो है अंदर लाल हो जाता है। पानी में देखे होंगे कि जो स्विमिंग करते हैं अगर वो चश्मा नहीं लगाए हुए हैं तो उसमें जो है वो उनका आंख लाल हो जाता है। तो ये जो है आसानी से आंख खोलकर मछलियों को भी पकड़ सकता है। ये जो है It can opens eyes under water due to presence of nictitating membrane. और ये जो है ये क्लोज भी कर सकता है अपना nostril for long duration which enable it to remains under water for hours. लंबे समय तक ये जो है इसे पानी में रख सकता है, मतलब एक बार वो सांस लेके और वो पाँच मिनट तक आसानी से, वो जो है दस मिनट तक आसानी से रहेगा। तो इस तरह से करके वो जो है बाहर निकलेगा, सांस छोड़ेगा, फिर अंदर रह सकता है। तो घंटों पानी में वो रह सकता है। और जब भी वो दौड़ता है, इतना इंसुलेशन उसका रहता है, मतलब ये ब्लवर्स के कारण इतना ज्यादा होता है कि थोड़ा सा भी फिजिकल एक्टिविटी करने के बाद उसका जो है वो बॉडी टेम्परेचर इतना ज्यादा हो जाता है कि ब्लड सप्लाई तेज हो जाने के कारण ब्रेन हैमरेज भी हो सकता है, जिसके कारण वो क्या करता है, जल्दी से पानी में छलांग लगा लेता है और अपने बॉडी को ठंडा कर लेता है। क्योंकि इतना ज्यादा गर्म हो जाएगा तो वो दौड़ भी नहीं सकता है, थोड़ा सा दौड़ेगा और वो हाँफने लगता है। तो इस तरह से करके इसमें polar bear में जो है ये सारे एडेप्टेशंस पाए जाते हैं। ये हम लोग बात कर लिए फ्लैट और ब्रॉड पाज का। एक इसमें और है a strong sense of smell. ये जो है मीलों दूर से ये अपने शिकार का गंध जो है वो पहचान सकता है, अपने शिकारी का गंध पहचान सकता है। तो ये दूर से जो है वो गंध सूंघ कर पता लगा लेगा कि ये जो है वहां पर शिकार मेरा है, कितने दूरी पर है, हमको कैसे वहां तक पहुंचना है, ये सारा कुछ जो है वो डिटेक्शन कर लेगा। मतलब स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ स्मेल इसमें होता है। और ये क्या करेगा इससे, ये जो है हेल्प करेगा detect its prey from long distance, और साथ-साथ ये अपने प्रेडेटर से भी दूर भाग सकता है, ये आसानी से उससे बच सकता है। अब एक और बात इसमें है, ये जो है हाइबरनेशन में चला जाता है। हाइबरनेशन हम आपको शुरू में भी बताए थे कि ये जो है शीत निद्रा जिसे कहा जाता है, लॉन्ग स्लीप में चला जाता है जीव, और वो अपने बॉडी का जो लगभग सारी क्रियाएं जो है उसमें स्टॉप हो जाती है, मतलब मेटाबॉलिक एक्टिविटी उसमें जो है वो सब बंद हो जाता है। इसमें जो जितना भी रिएक्शंस होते हैं सब लगभग बंद, सांस बहुत धीरे धीरे चलेंगे और वो अपने सारे क्रियाओं को बंद कर लेता है। ऐसे फ्रॉग में होता है हाइबरनेशन, वो जो है कभी बर्फ वाले जगह में खुद भी जम जाता है और बाद में जब बर्फ पिघलता है तो वो बाहर निकल जाता है। तो वैसा ही इसमें होगा, लेकिन उतना ज्यादा नहीं, लेकिन ये जो है हाइबरनेशन में जाता है। ये अपने बर्फ का बना हुआ गुफानुमा जगह में अपने बच्चे को भी जन्म देता है और वो शांत से चुपचाप बैठ जाएगा। दो से तीन महीना तक जो है वो इसी अवस्था में पड़ा रहता है और वो कुछ उस समय खाना भी नहीं खाता है। जो इसके शरीर में ब्लवर्स जो है, मतलब स्किन के नीचे, उसी से ये जो है अपना धीरे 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 काम चलाते रहता है, उसी से एनर्जी इसे मिलते रहते हैं। और जब आसपास मतलब थोड़ा सा गर्मी आता है तो वो फिर भोजन करने के लिए बाहर निकल जाता है और खाना खाएगा, वहाँ मछली खाएगा, सील खाएगा, जो भी कुछ है वहाँ खाने के बाद ये जो है फिर से फैट इकट्ठा कर लेता है और आसानी से ये जो है वो अपना शिकार करता है, वहाँ रहता है ठीक ढंग से। और ऐसा होता है सील का शिकार करना, वेल का शिकार करना इसके लिए बहुत ही आसान होता है, क्योंकि ये जानता है, इसे स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ स्मेल के कारण वो जान जाता है कि कहाँ पर वेल जो है वो सांस लेने के लिए, चूंकि वेल को आना पड़ता है चारों तरफ से, वहां बर्फ से ढका हुआ है जगह और नीचे पानी है, तैर तो वो सकते हैं लेकिन सील और वालरस या जो भी है उसको वो आना पड़ता है बाहर सांस लेने के लिए। तो वहां पर वो जो है घात लगाए हुए पहले से बैठा हुआ रहेगा और इसके लिए सील जो है वो छोटा सा गैप बना देता है, ऊपर जो है बर्फ में होल बना देता है और वहीं पर आता है सांस लेने के लिए, या व्हेल आती है सांस लेने के लिए। तो जैसे ही वहां पर ये जीव पहुंचेंगे और ये घात लगाए ऊपर बैठा हुआ रहेगा इस सांस लेने के लिए, उसको आना ही है पानी से बाहर, जैसे ही आया झपट्टा मारा और उसका जो है अपने तेज नाखून से उसकी जो है ऊपर वाले लेयर को वो जो है नुकसान पहुंचा देता है। फिर नीचे गया, फिर कुछ देर के बाद उसको सांस लेना है, फिर ऊपर आया और ऐसे करते करते वो दो तीन चार बार में उसका जो है वो इतना ज्यादा नुकसान पहुंचा देता है कि ओवर ब्लीडिंग के कारण वो जो है वो वहां पर तो आना ही आना है उसको, चूंकि सांस लेना है और वही एक गैप से वो सांस ले रही है और वो फिर नीचे जा रहे हैं। तो बार बार आते आते लास्ट में जो है वो थक जाता है। अब वो सांस लेने के लिए चुप ऊपर चुपचाप आके और वो जो है वो रुक जाता है कि अब वो आगे नहीं जा पाएगा, और फिर वो धीरे धीरे अपने पंजों से शिकार को मार देता है। मारने के बाद उसे चीर फाड़ कर खा लेगा, क्योंकि ये जो है वहां पर ये रहेगा ओमनीवोरस नहीं, यहाँ पर वो जो है कार्निवोरस जैसा बिहेव करना पड़ेगा, क्योंकि वहां पर इसे कुछ और खाने को नहीं मिलेगा। इसे जो है वो शिकार के रूप में यहाँ पर केवल एनिमल्स ही मिलेंगे। तो इस तरह से ये जो है अपने आप को वहां पर एडप्ट कर लेता है। और कभी-कभी ऐसा देखा जाता है कि polar bear जो है वो यदि ज्यादा ये जो है यहाँ पर यदि बहुत ज्यादा भोजन कर लेता है सील का, सील को ज्यादा यदि खाता है तो उसमें जो फैट है उसके कारण इसका जो है बालों का रंग जो है वो येलो हो जाता है। और कभी-कभी उसको कैप्टिविटी में रखा जाता है, मतलब चिड़ियाघर में यदि रखा जाए, जू में रखा जाता है, तो कभी-कभी इसका जो है वो कलर जो है वो ग्रीन भी हो जाता है। कुछ खास तरह का एल्गी उसके जो है वो बाल पर उगाते हैं, जिसके कारण उसका कलर पूरा ग्रीन दिखने लगता है। और इसका उपाय है स्नान कर दिया, करवा दिया जाता है उसे साल्ट से। साल्ट से स्नान करवा के, मतलब कि उस, जो है साल्ट सॉल्यूशन में उसे डुबो दिया जाता है, वो स्नान कर लेगा तो पूरा एल्गी जो है उसका समाप्त हो जाता है। इस तरह से ये जो है वहाँ पर रहता है और ये आर्कटिक रीजन में आसानी से ये रहने लायक यहाँ पर अपना बॉडी फीचर्स बनाए हुए है, मतलब कि ये जो है लॉन्ग टर्म एडेप्टेशन जो है वो हुआ है इसमें, और ये जो है जेनेटिकली आगे बढ़ते चला जा रहा है। तो अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आएंगे आपको पेंगुइन्स के बारे में बताएंगे रोचक जानकारी पेंगुइन्स के बारे में, उसमें एडेप्टेशंस ये सब के बारे में बात करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।